Hello friends, welcome to my channel quick study. और आज मैं फिर से एक नए वीडियो के साथ आपके साथ जुड़ने की कोशिश कर रही हूँ, नए जोश नए उमंग के साथ। I hope you all are doing well. And आगे मैं बता दूँ कि आपके जितने भी एग्ज़ाम्स हैं उसके लिए मैं करंट अफेयर का प्रतियोगिता दर्पण का टॉपिक लेकर आई हूँ, जो कि नवंबर मंथ का है। ठीक है, तो इसमें मैंने खुद से जो भी नवंबर मंथ में प्रतियोगिता दर्पण में जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उसे मैंने क्या किया है कि आप लोगों के लिए point wise important point note किया है। और आपको इसमें कुछ भी मेहनत नहीं करना है, बस आपको इससे याद करते चले जाना है और मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को याद करवा दूंगी। तो ठीक है, I hope कि आप लोग सभी हमारा ये वीडियो अंत तक देखेंगे और जो भी इश्यूज़ होगी, अगर कहीं पे आपको प्रॉब्लम है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछेंगे कि कहाँ मुझे इम्प्रूव करना चाहिए या क्या आ, आपको और चाहिए मुझसे, क्या आप के एक्सपेक्टेशंस हैं रिगार्डिंग स्टडीज़, तो उसे मैं फुलफ़िल करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगी। ज़्यादा टाइम नहीं लेती हूँ, बट गाइस इतना कहना चाहूँगी कि अगर आप हमारे इस चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ गाइस, बहुत मेहनत लगता है हमें ये वीडियो बनाने में। मॉर्निंग में <clears throat> जॉब पर जाना होता है, फिर रात में नाइट टाइम में आपके लिए वीडियोस बनाती हूँ ताकि आपकी स्टडीज़ कंप्लीट हो सके और साथ ही साथ मुझे भी कुछ बेनिफिट मिल सके। ठीक है, तो I hope कि आप सभी जो भी पढ़ाई कर रहे हैं बहुत ही मेहनत से पढ़ाई और लगन से लगन से पढ़ाई कर रहे हैं, तो प्लीज़ ऐसी मेहनत कीजिए, इतनी कड़ी मेहनत कीजिए कि सफलता आपके लिए बैठी इंतज़ार करे, सफलता आपसे दूर नहीं भागे। तो मेहनत ऐसी करना है कि सफलता आपके लिए बैठकर इंतज़ार करे, है ना। तो फ्रेंड्स, मैं जानती हूँ कि काफ़ काफ़ी कम वक्त होता है स्टूडेंट्स के पास, तो इसे मैं स्टार्ट करती हूँ प्रतियोगिता दर्पण नवंबर मंथ का। ठीक है, तो ये रहा प्रतियोगिता दर्पण में राष्ट्रीय घटनाक्रम का सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे फर्स्ट जो है उसमें देखेंगे कि सबसे पहले क्या इम्पोर्टेंट है, तो उन टॉपिक्स, उन चीज़ों को पॉइंट वाइज मैं डील करना करने जा रही हूँ। ठीक है, राष्ट्रीय घटनाक्रम में देखेंगे आप कि सत्तर वर्ष पूर्व विलुप्त भारत में चीतों की वापसी की गई है। ठीक है ना, सत्तर वर्ष पहले क्या हुआ था कि हमारे भारत में चीते जो थे वो विलुप्त हो गए थे। इसे लाया गया है नामीबिया से। नामीबिया से फिर से दो हज़ार बाईस में लाया गया है आठ चीतों को, यानी कि भारत की धरती पर अब चीतों का कदम पड़ गया है सत्तर वर्ष के बाद पुनः। कब लाया गया? सत्रह सितंबर को दो हज़ार बाईस को मध्य प्रदेश में इन आठ चीतों को कूनो राष्ट्रीय उद्यान में बसाया गया। कौन सा राष्ट्रीय उद्यान? कूनो राष्ट्रीय उद्यान। और ये कहाँ है? तो ये है आपका मध्य प्रदेश में। इसके अलावा बारह अन्य चीतों को दक्षिण अफ्रीका से लाए जाने की संभावना है। अभी आठ आया है जो नामीबिया के साथ आया है, और ये नामीबिया जो है आपका, ये क्या है, ये साउथ, ये जो है अफ्रीकन अफ्रीका की एक कंट्री है, ठीक है, नामी नामीबिया। और बारह कहाँ से लाए जाएंगे, ये साउथ अफ्रीका से, ये भी अफ्रीकन कंट्री है। इनमें से तीन जो है नर हैं और पांच मादा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने बहत्तरवें जन्मदिन, जो कि सत्रह सितंबर को प्रधानमंत्री का बर्थडे कब पड़ता है, सत्रह सितंबर को, उन्होंने अपने बहत्तरवें जन्मदिन के अवसर पर सत्रह सितंबर को तीन कूनो राष्ट्रीय उद्यान में उन्हें तीन तीन चीतों को राष्ट्रीय कूनो उद्यान में आज़ाद किया। कह रहा है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के केवल तीन चीते ही बचे थे, जिसके शिक, जिसका शिकार क्या कर लिया गया था, उन्नीस सौ सैंतालीस में करके चीतों को पूरी तरह से ख़त्म कर दिया गया था। यानी कि हमारे भारत में उन्नीस सौ सैंतालीस में केवल तीन तीन ही चीता बचा था और उसे उस साल ही नष्ट, उसे उस साल ही क्या कर दिया गया, शिकार करके मार डाला गया। तो उस समय यानी कि आज से लगभग सत्तर वर्ष पहले क्या हुआ था, हमारी धरती से चीते की जो चीता होता है उसकी संख्या, उसका जो जाति थी वो विलुप्त हो गई, ठीक है। तो उन्नीस सौ बावन में चीतों को भारत की धरती से विलुप्त घोषित कर दिया गया। उन्नीस सौ सैंतालीस में तीन चीते थे जिसे विलुप्त, जो विलुप्त हो गए, और उन्नीस सौ बावन में जब इसका सर्वे हुआ तो कहा गया कि भारत की धरती से ये चीते क्या हो चुके हैं, पूरी तरह से ख़त्म हो चुके हैं। देश में खेतों के देश में खेतों के पुनर्वास के लिए पूर्ववर्ती यूपी सरकार द्वारा दो हज़ार नौ में योजना, सॉरी, देश में चीते हैं, बाय मिस्टेक लिखा गया है कि देश में जो चीते का फिर से पुनर्वास कराया जा रहा है, फिर से इनको भरण पोषण के लिए जो पहले की यू पूर्ववर्ती यूपीए सरकार थी उसने 2009 में योजना बनाया था, लेकिन कोर्ट ने क्या किया था, सुप्रीम कोर्ट ने इसे रद्द कर दिया था, ठीक है। यानी कि जो यूपीए सरकार थी उन्नीस सौ बावन में तो चीतों को भारत की धरती से विलुप्त घोषित कर दिया गया और देश में खेतों के पुनर्वास के, सॉरी, चीतों के पुनर्वास के लिए यानी कि फिर से बसाने के लिए पूर्ववर्ती यूपी सरकार, यूपीए सरकार ने क्या किया था कि योजना बनाई थी, पर सुप्रीम कोर्ट ने इसे क्या कर दिया था, रद्द कर दिया था। एनडीए सरकार ने इसके पुनर्वास की योजना बनाई, एनडीए सरकार ने पुनर्वास की योजना बनाई और जिसे सुप्रीम कोर्ट ने 2017 में मंजूरी दे दी, ओके, ठीक है। तो इजी है कि दो हज़ार उन्नीस सौ बावन सैंतालीस में, उन्नीस सौ सैंतालीस में लगभग तीन चीते थे, पर घोषित कर दिया गया विलुप्त उन्नीस सौ बावन में, और आठ चीतों को नामीबिया में लाया गया है सितंबर 2022 में।
यूपीए सरकार ने पुनर्वास की योजना बनाई, लेकिन वो फेल हो गया क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने इसकी मनाही कर दी थी। बट जब एनडीए सरकार ने इसकी योजना बनाई तो 2017 में इसकी मंजूरी सुप्रीम कोर्ट द्वारा दे दी गई, है ना। ठीक है, फिर है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बताया है कि चीतों की को <clears throat> चीतों के भारत में वापसी प्रोजेक्ट जो है, वापसी जो है प्रोजेक्ट चीता के तहत किया जा रहा है। ये किसके तहत चीता लाया जा रहा है? नामीबिया से और दक्षिण अफ्रीका से। तो अभी तो नामीबिया से आठ आए हैं, इन फ्यूचर बारह आएंगे दक्षिण अफ्रीका से, है ना। तो विश्व की पहली बड़ी मांस, तो ये जो है प्रोजेक्ट चीता के तहत लाया जा रहा है। विश्व की पहली बड़ी मांसाहारी जीव अंतर महाद्वीपीय स्थानांतरण परियोजना परियोजना है ये, ठीक है। विश्व की अब से अब तक की सबसे बड़ी जीव मा, मांसाहारी जीव का अंतर महाद्वीपीय स्थानांतरण परियोजना है। मतलब कि ये जो प्रोजेक्ट चीता है, प्रोजेक्ट चीता चीता के तहत जो इस मांसाहारी जीव को लाया जा रहा है, तो ये अभी तक का इंटर कॉन्टिनेंटल स्थानांतरण कहें तो एक जगह से दूसरे जगह लाए जाने वाला योजना है ये, ठीक है। वर्तमान में चीते केवल अफ्रीका महादेश के कुछ देशों में और ईरान में पाया जाता है। अभी कहाँ कहाँ पाया जा रहा है? कुछ ही देशों में पाया जा रहा है, तो जिसमें अफ्रीका बता रहा है और ईरान बता रहा है। तो अफ्रीका के कुछ देश में हम देख रहे हैं कि दक्षिण अफ्रीका और नामीबिया तो बता ही रहा है, कुछ और भी देश हैं जिसमें चीता पाया जाता है। प्लस ईरान में, एशियन कंट्री ईरान में चीते पाए जाते हैं। और अब आगे 2022 के बाद हमारे यहाँ भारत में दिखेंगे। 22 में तो आ ही गए हैं, अब इसका प्रजनन होगा, भरण पोषण होगा, इसकी देख रेख होगी, है ना। तो ये क्या होगा, हमारे भारत में भी इसको देखने को मिलेगा फ्यूचर में, ठीक है। वर्तमान में चीते केवल अफ्रीका महादेश में और ईरान में देखे जाते हैं, ठीक है। नरेंद्र मोदी ने बताया है कि भारत में पचहत्तर आदमियों को सॉरी कह रहा है, हाँ, थोड़ा गलत टाइप हो गया है। नरेंद्र मोदी ने बताया है कि पचहत्तर आर्द्र भूमि, ठीक है, वेटलैंड्स जो होते हैं ना, दलदली क्षेत्र, उसके बारे में कि पचहत्तर आर्द्र भूमि जो है रामसर स्थल घोषित किया गया है, ठीक है। नरेंद्र मोदी ने क्या बताया है कि पचहत्तर जितने भी वेटलैंड हैं, आर्द्र भूमियाँ हैं, वो क्या कर दिया गया है, रामसर स्थल घोषित कर दिया गया है, राम रामसर स्थल घोषित कर दिया गया है, जिसमें से छब्बीस ऐसे हैं जो चार साल में जोड़े गए हैं, ठीक है। पचहत्तर रामसर स्थल में से छब्बीस ऐसे हैं जो चार सालों में इस सूची में शामिल किए गए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मंझगांव के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। मंझगांव शिपयार्ड ये मुंबई में है। मंझगांव शिपयार्ड जो है ये कहाँ है? ये युद्धपोत वगैरह निर्मित करती है। तो ये है आपका मुंबई में। ओके, तो ये आपका मुंबई में है, है ना। तो मंझगांव शिपयार्ड जो है ये मुंबई में है। इसने क्या निर्मित किया है, इसका लोकेशन हमेशा याद रखिएगा, मुंबई। ठीक है, मंझगांव शिपयार्ड कहाँ है? मुंबई में। और इसने क्या किया है? तारागिरी युद्ध, वन मिनट, इसने क्या किया है? मंझगांव शिपयार्ड लिमिटेड ने क्या किया? तारागिरी, तारागिरी जो है युद्धपोत है, जल का जलावतरण मुंबई में ग्यारह सितंबर को किया। ठीक है ना। मंझगांव, मंझगांव डॉक शिपयार्ड द्वारा निर्मित हुए तारागिरी युद्धपोत, जिसका ग्यारह सितंबर को जल अवतरण यानी कि इसको जल में उतारा गया, इसका परीक्षण यानी कि टेस्ट वगैरह किया गया। ठीक है, कि ये हमारे सेना में भर्ती होने लायक, इस्तेमाल करने लायक युद्धपोत है या नहीं, तो इसका भी परीक्षण चल रहा है। ठीक है, तो कौन सा है ये? तारागिरी युद्धपोत। विभिन्न परीक्षणों के बाद तारागिरी युद्धपोत के आपूर्ति जो है नौसेना को 2025 तक, अगस्त में 2025 तक तारागिरी युद्धपोत को क्या कराया जाएगा? सेना को सौंप दिया जाएगा अगस्त 2025 तक। कंफर्म नहीं है, बट आगे भी डेट जा सकता है, पीछे भी जा सकता है। ओके, युद्धपोत जो है, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका कब? 2025 तक तारागिरी युद्धपोत को नौसेना को सौंपने का उम्मीद जताया जा रहा है। अभी इसका परीक्षण चल रहा है समुद्री, सारे समुद्रों में। तो यह जो युद्धपोत है, ये युद्धपोत का निर्माण कौन सा युद्धपोत है? तो तारागिरी युद्धपोत का निर्माण शुरू हुआ था 2020 में किया गया था। किस प्रोजेक्ट के तहत? सत्रह ए के प्रोजेक्ट। तो पूछा जा सकता है ना, सत्रह ए किस प्रोजेक्ट के तहत तारागिरी युद्धपोत का निर्माण किया गया? सत्रह ए के तहत। और ये किस श्रेणी की है? तो ये नीलगिरी श्रेणी की है। ठीक है, ये तीसरा युद्धपोत है, ये थर्ड है। पहला था नीलगिरी, दूसरा आगे देखेंगे, और तीसरा है आपका, तीसरा आपका हो गया कौन सा है? तो ये हो गया आपका तारागिरी, नीलगिरी, तारागिरी। ओके ओके, अब है एक सौ, इसका जो तारागिरी जो हमारा ये युद्धपोत है, ये जो है इसकी लंबाई अगर हम देखें या बात करें तो तारागिरी देख लीजिए, सितंबर 2022 में जलावतरण हुआ। जलावतरण मतलब उसको जल में उतारा गया। मंझगांव शिपयार्ड लिमिटेड जो है, जो कि आपका याद रखना है कि मुंबई में है Mazagon shipyard limited, okay, M S L Mazagon shipyard limited, ये कहाँ है आपके? मुंबई में है।
सितंबर में जो 11 सितंबर डेट एग्जैक्ट नहीं याद करना है, बट अगर कहे तो 11 सितंबर इसलिए मैं बोल दे रही हूँ क्योंकि इस दिन जो है एलिजाबेथ द्वितीय जो है उनका डेथ हुआ था, ठीक है, उनकी मृत्यु हुई, इसीलिए क्या कह रहा है, इसीलिए 11 सितंबर में आपको याद पर फोकस कर रही हूँ। इसकी जो लंबाई है तारागिरी की, तो ये एक सौ उनचास मीटर लंबा, सत्रह दशमलव आठ मीटर चौड़ा और दो टरबाइन से चलने वाला है। और इसकी विस्थापन क्षमता जो है कितने सारे ये को ले जा सकती है, तो विस्थापन क्षमता माल विस्थापन क्षमता कितना है, छियासठ हज़ार छियासठ सौ सत्तर टन है, ठीक है। समझ में आई? ग्यारह सितंबर को ही जलावतरण हुआ है, एलिजाबेथ द्वितीय की मृत्यु हुई है, इसीलिए इसे ज़्यादा धूमधाम से इसका जलावतरण नहीं किया गया, सादे तौर पर आम बहुत ही कहते हैं ना कि साधारण तरीके से कर दिया गया, क्योंकि शोक था ना, राष्ट्रीय शोक हम लोगों ने मनाया, क्योंकि जो हमारा इंग्लैंड है वो उससे कहीं ना कहीं हमारा ऐतिहासिक संबंध रहा है, तो इसीलिए एलिजाबेथ द्वितीय जो मरी हैं ग्यारह सितंबर को, इसी उसी दिन हमारा साधारण तौर पर इसी इस युद्धपोत का क्या कर दिया गया, जलावतरण कर दिया गया। अब कह रहा है कि सत्रह ए के तहत निर्मित जो परि के तहत निर्मित पहला युद्धपोत मैंने बताया नीलगिरी था, जो जलावतरण यानी कि बन करके तैयार हो गया मंझगांव ये शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा। उन्नीस में इसको जल में उतार के टेस्ट किया गया, सारे समुद्र में परीक्षण किया गया और 2024 में इसको सेना को, ठीक है ना, हमारी नौसेना को सौंपा जाएगा। और उदयगिरी जो थी ये दूसरी थी, तो नीलगिरी, उदयगिरी और अभी है तारागिरी, ठीक है, नीलगिरी, उदयगिरी और तारागिरी, ये भी जो है 2024 में सेना को सौंपा, नौसेना को सौंपा जाएगा, ठीक है। और जिसका जला, इसका जलावतरण अगर पूछेगा उदयगिरी का तो 2022 में देख लीजिए, 2019 में नीलगिरी का जलावतरण हुआ, किस लिए, टेस्टिंग के लिए। फिर आपका जलावतरण युद्धपोत उदयगिरी का हुआ 2022 में, और 2022 में ही क्या सितंबर में हमारा ये मई में हुआ था उदयगिरी का, और नील ये तारागिरी का जो है वो 2022 में सितंबर में हुआ 11 तारीख को, जिस दिन एलिजाबेथ द्वितीय की मृत्यु हुई। चौथा युद्धपोत के किले लेइंग जो है, किल लेइंग जो होगा 28 जून 2022 को हुई है। चौथा युद्धपोत का किल लेइंग अभी मतलब उसको उतारने के लिए तैयारी चल रही है, अभी हुआ नहीं है, तो वो होगा। अभी तारागिरी ही थर्ड है। 11 सितंबर को एलिजाबेथ द्वितीय की मृत्यु हो रही होने के कारण इसका जलावतरण समारोह सादे तौर पर कर दिया गया, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, ये देखेंगे, ये जो है स्टेल्थ युद्ध यानी कि महा स्टेल्थ युद्धपोत नीलगिरी का नामकरण जो है, ये नीलगिरी का नामकरण जो पड़ा था, ये नीलगिरी सत्रह ये प्रोजेक्ट के तहत बनाया गया था पहला युद्धपोत। इसका जो नाम पड़ा है 1980 से 13 तक आईएनएस, 1980 से 13 तक हमारे नौसेना में शामिल आईएनएस तारागिरी के, सॉरी आईएनएस नीलगिरी यहाँ पर था, ये तारागिरी मैंने बाय मिस्टेक लिखा है, आईएनएस नीलगिरी के नाम पर पड़ा है आईएनएस, ठीक है। इंडियन नवल सिस्टम तारागिरी नहीं होगा, यहाँ पर क्या होगा, नीलगिरी होगा। इंडियन नवल सिस्टम नीलगिरी के नाम पर ही क्या पढ़ा गया, ये युद्धपोत का नाम क्या पड़ गया, आपका पड़ गया है नीलगिरी। तो पहला था ये नीलगिरी हमारा युद्धपोत, और इसे जो था आईएनएस जो नीलगिरी थी इसको लाया गया था आपका 1980 में नीलगिरी को शामिल किया गया था, ठीक है। 1980 में शामिल किया गया था भारतीय नौसेना में आईएनएस नीलगिरी को, है ना, आईएनएस नीलगिरी को। और तेरह तक ये रहा था। जब इसको हटाया गया सम्मानपूर्वक, इसे क्या कर दिया गया, हटा दिया गया, डीकमीशन कर दिया गया, नौसेना की सेवा से मुक्त कर दिया गया। तो इन्हीं के मतलब कह सकते हैं इन्हीं के नाम पर और सम्मान में भी कह सकते हैं कि सत्रह ए प्रोजेक्ट के तहत युद्धपोत बनाया गया और इसका नामकरण जो था, वन मिनट, तारागिरी का नामकरण युद्धपोत तारा, ओके अच्छा, आईएनएस तारागिरी का जो नामकरण है ना, सही था, सॉरी, आईएनएस तारागिरी का जो नामकरण है वो सही है 1980 से 13 के दौरान, 1980 से 13 के दौरान जो था युद्धपोत तारागिरी, है ना, मिस्टेक्स हो जाती है कभी कभी, मैंने किसी और चीज़ का देखा था, ठीक है। तो ये आपका मिस्टेक हुआ यहाँ पे, मैं मिस्टेक सॉरी क्षमा चाहूँगी कि ये जो युद्धपोत तारागिरी है इसका जो नामकरण पड़ा है ये आईएनएस तारागिरी के नाम पर किया गया है, जो 33 वर्षों तक नौसेना में आ, सेवा सेवा करती रही नौसेना की, ठीक है, या नौसेना की सेवा में रही। और 33 वर्षों के बाद इसे क्या कर दिया गया, सेवा मुक्त कर दिया गया। और इन्हीं के आईएनएस तारागिरी के नाम पर जो है हमारा जो युद्धपोत तैयार हुआ उसका नाम पड़ गया तारागिरी, ठीक है, युद्धपोत तारागिरी नाम पड़ा।
आगे बढ़ते हैं, इम्पोर्टेंट चीज़ है सतह से आकाश में मार करने वाला। फिर है आपका नेक्स्ट पॉइंट है जो इम्पोर्टेंट है, वो है ये मिसाइल से रिलेटेड है कि सतह से आपका ज़मीन से आकाश में मार करेगा, ठीक है ना। ये आपका मान लिया स्काई है, तो यहाँ से आपका ये मिसाइल क्या करेगी, ज़मीन से आपके सतह से लेकर आकाश में 25 से 30 किलोमीटर तक क्या कर सकती है, मार कर सकती है, ठीक है। और ये क्या है, इसका नाम क्या है मार करने वाली, Q R S A M missile. इसका नाम क्या है, Q R SAM, Q R SAM इसका नाम कह सकते हैं हम, Q R SAM missile. Q R SAM missile का अगर हम आ, फुल फॉर्म देखें तो quick reaction surface to air missile इसे कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है, क्विक, इसका क्या है, क्विक रिएक्शन, ठीक है ना, quick reaction surface to air missile. स्वदेश निर्मित है, सबसे बड़ी बात, हमारा भारत बहुत चीज़ों में तरक्की कर रहा है, अपनी मिसाइल, अपना युद्धपोत, सारी चीज़ें बना रहा है, है ना। अब हमारे भारत के पास किसी से मतलब हमारा भारत किसी भी चीज़ में किसी भी तरह से पीछे नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो Q R S M, Q R SAM जो है ये एक मिसाइल है जो सतह से क्या करेगी, ज़मीन पे 25 से 30 किलोमीटर तक का मार करेगी। ये सरफेस टू एयर मिसाइल आपको बता दिया। 8 सितंबर 2022 को उड़ीसा के, ठीक है, 8 सितंबर 2022 को उड़ीसा के चांदीपुर से, कहाँ से, उड़ीसा के चांदीपुर से। देखिए ये हमारा भारत है, ये अगर इस तरह से भारत बनाए, ठीक है, ये मान लिया अभी नीचे तक चला गया, तो अगर हम इस तरह से भारत बनाएंगे तो आपका उड़ीसा यहाँ पे, ये तो एग्जैक्ट नहीं बना है बट मैं बता दूँ, ये आपका अगर यहाँ पे देखा जाए तो ये क्या है, यहाँ पे उड़ीसा है, ठीक है। तो यहीं पर आपका ये अरब अरब सी है, ठीक है, ये अरब सी है और ये बे ऑफ बंगाल है। तो बे ऑफ बंगाल जो है इसमें यहाँ पे उड़ीसा में चांदीपुर में, ठीक है, यहाँ पे एक integrated integrated range missile, integrated range क्या ट्रेनिंग रेंज है, है ना। तो ये जो है कहाँ है, चांदीपुर उड़ीसा में है। तो आपको मैंने दिखाया, मैप के माध्यम से समझाने की कोशिश की, ठीक है। ये आपका जो है डीआरडीओ द्वारा विकसित किया गया है। ये क्या हुआ है, डीआरडीओ द्वारा निर्मित है। कौन सा ये परि ये मिसाइल जो है ये क्या है, डीआरडीओ द्वारा ये क्या है, ये आपका डीआरडीओ द्वारा निर्मित है और डीआरडीओ द्वारा ही इसका परीक्षण सेना के साथ मिलकर के किया गया है। याद रखिएगा क्यू आर सैम जो है सरफेस, यानी कि क्यू आर तो जान गए, quick reaction surface to air missile स्वदेश निर्मित है। 8 सितंबर 2022 को इसका उड़ीसा चांदीपुर स्थित एकीकृत एकीकृत परीक्षण रेंज से इसका क्या किया गया, परीक्षण किया गया, ठीक है। और डीआरडीओ ने इसका किसके साथ मिलकर के परीक्षण किया है, तो ये है आपका वन मिनट, ये है आपका देख सकते हैं सेना के साथ मिलकर किया है। डीआरडीओ द्वारा निर्मित ये हर मौसम में, ये जो है डीआरडीओ द्वारा निर्मित ऐसा मिसाइल है जो हर मौसम में और बहुत सारे लक्ष्यों को एक साथ मार करने की क्षमता रखता है, ठीक है ना। 25 से 30 किलोमीटर तक इसका रेंज रहेगा, ओके, 25 से 30 किलोमीटर तक। अब है अदर इम्पोर्टेंट टॉपिक है, क्या है कि राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर बनाया जा रहा है। राष्ट्रीय समुद्री, समझने की बात है कि राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर बनाया, राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर, नेशनल हेरिटेज मैरीटाइम कॉम्प्लेक्स मैं दिखा रही हूँ कि ये जो रहेगा राष्ट्र का समुद्र से संबंधित जितना भी विरासत है हमारी, सिंधु घाटी सभ्यता से लेकर के अभी आधुनिक काल तक के, ठीक है ना, यादों को संजोए रखेगा। इस परिसर को इस तरह से तैयार किया जाएगा ताकि अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन पर्यटक स्थल के रूप में ये विकसित हो सके और पूरे ये, ये पूरे देश में जाना जाए, विश्व में जाना जाए। तो इसके बाद में बारे में हम देख लेते हैं कि राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर क्या है। तो राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर जो है हमारा, ये देखिए, भारत के समृद्ध और विविध समुद्री विरासत, जितने भी समुद्र से संबंधित विरासत हैं कि इसका संरक्षण करेगा, यानी कि हिफाजत करेगा एवं प्रदर्शन के लिए राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर की स्थापना की जा रही है। कहाँ की जा रही है राष्ट्रीय विरासत समुद्री विरासत परिसर की स्थापना? गुजरात के लोथल में। याद रखिएगा यही लोथल है, ये डॉकयार्ड है, सिंधु घाटी इंडस वैली सिविलाइजेशन का है ना, ठीक है, इंडस वैली सिविलाइजेशन का ये जो लोथल है ये क्या था, डॉकयार्ड था, शिपयार्ड जिसको बोलते हैं, जहाँ नाव वगैरह आकर के रुकती है, स्टॉपेज है उसका, ठीक है। तो ये डॉकयार्ड था, पत्तन है ना, पोर्ट बोलते हैं, बहुत सारे नाम से पुकारा जाता है। तो गुजरात के लोथल में, लोथल पे इसलिए जोर दे रही हूँ क्योंकि ये सिंधु घाटी सभ्यता से सम से लेकर के अभी तक यहाँ पर मतलब ये ये विरासत ही है, समुद्री विरासत के तौर पर ये जगह मशहूर है। इसलिए गुजरात के लोथल में जो क्या किया जा रहा है, यहाँ समुद्री विरास समुद्री विरासत प्रसिद्ध परिसर का की स्थापना की जा रही है, ठीक है ना। और ये कौन कर रहा है, तो पत्तन पोत परिवहन एवं जलमार्ग मंत्रालय। इसका निर्माण कौन कर रहा है, इस परिसर का निर्माण पत्तन पोत परिवहन एवं जलमार्ग मंत्रालय द्वारा किया जा रहा है। सिंधु घाटी सभ्यता से लेकर अभी तक के जितने भी समृद्ध समुद्री इतिहास प्रदर्शन करने वाले इस परिसर को अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किए जाने की योजना है, ठीक है। फिर देखेंगे कि इसका पहला चरण जो था, जो है वो 2024 तक पूरा हो जाएगा। इसका निर्माण कार्य का पहला चरण जो होगा इस वो कब तक पूरा हो जाएगा, 2024 तक, ठीक है। ये था समुद्री पर्यटक, ये था समुद्री जो आपका है विरास विरासत परिसर स्थल के स्थापना के बारे में कुछ विशेष जानकारी। गुजरात के लोथल में पहला कब हो जाएगा इसका चरण ख़त्म होगा तो 2024 में, ठीक है। दूसरा इम्पोर्टेंट टॉपिक है कोरोना। कोरोना जो है, कोरोना के इलाज के लिए अभी तक जो था हम लोग क्या वैक्सीन ले रहे थे, अब ये नाक के ज़रिए spray vaccine, nasal spray vaccine की पहले तो एक चीज़ है कि नेजल स्प्रे वैक्सीन बायोटेक द्वारा बनाया गया, भारत बायोटेक द्वारा, और आपातकालीन मंजूरी दे दी गई है औषधीय महानियंत्रक द्वारा, ठीक है। ये क्या है आगे देख लेते हैं। तो ये है आपका कि नेज़ल वैक्सीन स्प्रे को भारत बायोटेक से द्वारा निर्मित किया गया है। नेज़ल, नज़ल तो आप जानते ही हैं, नाक से संबंधित है, ठीक है ना। तो ये नेज़ल वैक्सीन को भारत द्वारा क्या किया गया, निर्मित किया गया है। ये जो है नाक के द्वारा दिया जाने वाला वैक्सीन है जो नाक के अंदरूनी हिस्से में इम्यूनिटी तैयार करेगा। इम्यूनिटी कहाँ तैयार करेगा, नाक के अंदरूनी हिस्से में, फाइन। आगे बढ़ती हूँ। तो नेज़ल वैक्सीन स्प्रे किसने बनाया है, तो ये बनाया गया है भारत बायोटेक के द्वारा। हाँ, भारत बायोटेक के द्वारा। हमारे भारत में जितनी भी दवाएं बनती है उसकी मंजूरी, यानी कि इसका इस्तेमाल होना चाहिए या नहीं, उसका अप्रूवल देती है डीसीजीआई। कौन देती है? हमारी डीसीजीआई देती है। डीसीजीआई का फुल फॉर्म अगर हम देखेंगे तो drug controller general of India, drug controller general of India. क्या किया, कि सितंबर 2022 में तीसरे चरण के परीक्षण, तीसरा जब चरण का परीक्षण हो गया, मतलब टेस्ट होता है ना, जब ये तीसरे टेस्ट में पूरी तरह से पास हो गया तो इसे क्या किया गया कि 18 वर्ष से अधिक वर्ष के लोगों को, 18 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों को क्या कर दिया गया, इसके उपयोग को मंजूरी दे दी गई। और ये क्या है, ये इंजेक्शन नहीं है, ये स्प्रे है जो नाक के द्वारा ड्रॉप लिया जाएगा। और ये नाक के अंदरूनी हिस्से में इम्यूनिटी यानी कि ताकत, आपके जो ये आपका जो प्रतिरोधक क्षमता को, शारीरिक प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद करेगी। नाक के अंदर ही ऐसा ये स्प्रे काम करेगा, ठीक है। महाराष्ट्र में विधान परिषद की सदस्यता के लिए, अभी महाराष्ट्र से संबंधित टॉपिक है, तो क्या है कि महाराष्ट्र में ऐसी तो हम लोग जान रहे हैं कि शिंदो आबे शिंदे आबे की सरकार आई है, तो उसने क्या किया है कि महाराष्ट्र में जो विधान परिषद है, ठीक है, उसमें क्या किया है कि सदस्यता हेतु जो उद्धव ठाकरे थे हमारे, उद्धव ठाकरे की पहली, जो पहले उद्धव ठाकरे की सरकार थी, उनके द्वारा कुछ लोगों का, यानी कि कुछ क्या, बारह लोगों का संस्तुति किया गया था मनोनयन के लिए, कहाँ, विधान परिषद में बारह लोगों का। तो उस फाइल को क्या किया है महाराष्ट्र की शिंदे सरकार ने, अभी हालिया शिंदे सरकार जो है उसने क्या कर दिया, इस फाइल को विधान परिषद से वापस मंगवा लिया और नए लोगों के लिस्ट को यानी कि नाम को की संस्तुति देने की जल्द ही घोषणा की है, ठीक है। इसमें कुछ खास नहीं है कि विधान परिषद में जो बारह सदस्यों के मनोनयन की संस्तुति की गई थी, उद्धव ठाकरे सरकार जो परवर्ती पहले की सरकार थी उसे ख़त्म कर दिया गया, उन लोगों के बारह नामों को हटा दिया गया है और क्या कर दिया गया है, नए शिंदो आबे की सरकार ने क्या किया है कि नए लोगों के सदस्यों की जल्द ही सूची भेजने के लिए राज्यपाल को बताया है कि वो भेजेंगे, ठीक है। इसमें देखेंगे अभी अब बर्निंग टॉपिक हम थोड़ा सा ये भी देख लें कि चार से आठ सितंबर तक नेपाल यात्रा के दौरान थे, हम लोग देख ही रहे थे कि नेपाल के हमारे पड़ोसी देश नेपाल की यात्रा पर गए हुए थे कौन, हमारे थल सेना प्रमुख general Manoj Pande, chief general of army जो थे मनोज पांडे जो थे वो कहाँ गए थे, ये थल सेना, थल कहते हैं यानी कि आर्मी के बारे में कह रहा है, ठीक है। तो थल सेना प्रमुख कौन है हमारे? मनोज है, हाँ, जनरल मनोज पांडे हैं, ठीक है। इनको ये जब नेपाल में गए थे तो इन्हें क्या किया गया, नेपाल सेना अध्यक्ष की मानद उपाधि यानी कि रैंकिंग दी गई। हमारे यहाँ इसकी शुरुआत 1950 में की गई थी, ठीक है ना, कि हमारे यहाँ कोई भी अगर थल सेना हाँ विजिट करने आएगी नेपाल से, अगर थल सेना विजिट कर कब थल सेना का प्रमुख विजिट करने आएगा तो हम उसे उपाधि से नवाजेंगे। तो ये दोनों देशों के बीच समझौता हुआ है। भारत ने 2021 में दिया था, इसने 2022 में दिया। 1950 से ये परंपरा चली आ रही है। तो इसमें कुछ नहीं है। 4 से 8 सितंबर 2022 नेपाल यात्रा के दौरान भारतीय थल सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे को नेपाली सेना अध्यक्ष की मानद उपाधि से प्रदान किया गया। 2021 में भारत की यात्रा पर आए थे नेपाली सेना अध्यक्ष प्रभु राम शर्मा को तत्कालीन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भारतीय सेना अध्यक्ष की मानद रैंकिंग प्रदान की थी। ये परंपरा 1950 में शुरू हुई थी भारत और नेपाल के मध्य, ठीक है। पीएम श्री योजना, ठीक है ना, पीएम श्री स्कूल योजना हुआ है स्टार्ट, या ऐसे ही बोल सकते हैं PM school for rising India योजना, PM school for rising India योजना। इसकी शुरुआत की है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 5 सितंबर 2022 को शिक्षक दिवस के अवसर पर। तो पीएम श्री स्कूल योजना, ठीक है ना, के अवसर पर किया गया। इसमें क्या किया गया है कि 14,500 जो स्कूल्स हैं उसको अपग्रेड किया जाएगा, ठीक है। It will reflect the key feature of the national education policy of 2020, ठीक है। 14,500 स्कूल को अपग्रेड किया जाएगा, यानी कि मॉडर्न तरीके से इसे सजाया जाएगा, चाहे वो राज्य हो या केंद्र शासित प्रदेश हो। चौदह हज़ार टोटल पाँच सौ, साढ़े चौदह हज़ार स्कूल्स को मॉडर्न तरीके से मॉडलाइज किया जाएगा, ठीक है, अपग्रेड किया जाएगा। जो क्या कर, जो किस पर बेस्ड है, किसके मतलब फीचर्स को दर्शाता है, प्रमुख प्रमुख बातों को दर्शाता है, जो हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 आई है ना, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के प्रमुख विशेषताओं को दर्शाता है। यह योजना आधुनिक परिवर्तन लाने वाला समग्र तरीका है। ये जो योजना है ये क्या करेगा, आधुनिक परिवर्तन लाएगा, यानी कि एजुकेशन तो मिलेगा बट आधुनिक तरीके से, बहुत कुछ चेंज होगी, क्लास क्लासेस चेंज होंगे, पढ़ाने का तरीका चेंज होगा, ठीक है, बच्चों की रुचि से संबंधित पढ़ाई पर ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा, टीचर को अच्छी तरह से ट्रेंड किया जाएगा, बहुत सारी चीज़ें इसमें ऐड हैं।
ठीक है, बच्चों के मनोबल बढ़ाने के लिए तरह तरह के आपके प्रोग्राम्स कराए ऑर्गेनाइज कराए जाएंगे और भी चीज़ें। तो यही है हमारा पीएम श्री स्कूल योजना, या कह सकते हैं PM school for rising India योजना। PM school for rising India, India बढ़ रहा है तो स्कूल भी क्या होना चाहिए, अपग्रेड होना चाहिए। और ये एजुकेशन पॉलिसी कब लाई गई थी? अभी अभी नई शिक्षा नीति क्या है, 2020 है। यह योजना आधुनिक परिवर्तन लाने वाला समग्र तरीका है, सही बात है, है ना। इनमें खोजना उन्मुख तरीकों को केंद्र में रखकर शिक्षा प्रदान किया जाएगा, यानी कि इनमें खोजना यानी कि इनोवेशन, बच्चों में डिस्कवरीज और इनोवेशन की बातें जगा करके बच्चों को मतलब प्रोत्साहित किया जाएगा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें, ऐसी शिक्षा पर मतलब इनोवेशन पर ध्यान दें, नई नई चीज़ों पर की खोज करें और नई नई चीज़ों की ईजाद करें। बच्चों को इस तरह से एजुकेशन एजुकेट किया जाएगा, है ना। दूसरी चीज़ है कि इसमें सबसे ज़्यादा अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी, हम्म, अभी का मॉडर्न टेक्नोलॉजी इस्तेमाल किया जाएगा, स्मार्ट क्लासेस इस्तेमाल किए जाएंगे और खेल कूद पर आधारित बुनियादी सुविधाओं पर जोर दिया जाएगा, ठीक है। आधुनिक लैब स्थापित की जाएगी, है ना, ताकि किताब आधुनिक आधुनिक लैब स्थापित की जाएगी, लैब सॉरी लैब नहीं, आधुनिक यानी कि मॉडर्न टाइप ऑफ लैब्स, लैब नहीं लैब, ठीक है, लैब बनाए जाएंगे ताकि क्या किया जाए कि किताबी सीख के साथ साथ बच्चे क्या कर सकें, प्रैक्टिकल ज्ञान ज़्यादा से ज़्यादा अर्जित कर सकें। अभी क्या है, सारे स्कूल्स में देखिए तो प्रैक्टिकल कुछ ही ऐसे स्कूल्स हैं जो ज़ोर देते हैं, अदरवाइज़ प्रैक्टिकल तो एक आ, बस माध्यम रह गया, बच्चों को बस एग्ज़ाम के दिन प्रैक्टिकल कराया थोड़ा बहुत और उसके बाद छोड़ दिया गया है ना। सारे स्कूल्स पर अभी प्रैक्टिकल पर ध्यान नहीं दिया जाता है, तो अब ऐसे लैब्स बनाए जाएंगे, चाहे वो बायोलॉजिकल हो या केमिस्ट्री से संबंधित हो, ठीक है ना, इन सब चीज़ों पर जोर दिया जाएगा और बच्चों को प्रैक्टिकल चीज़ों पर ज्ञान अर्जित करने के लिए अनेक मॉडर्न तरीके के लैब बनाए जाएंगे। प्री प्राइमरी और प्राइमरी बच्चों के खेल पर फोकस किया जाएगा। जो प्री प्राइमरी स्कूल के बच्चे हैं और प्राइमरी स्कूल के बच्चे हैं, उनके सबसे ज़्यादा फोकस खेल पर किया जाएगा। पढ़ाया भी जाएगा, ऐसा नहीं है कि पढ़ाया नहीं जाएगा, पढ़ाया भी जाएगा और इनके खेल पर भी जोर दिया जाएगा और उन ताकि क्या कर सके, शारीरिक रूप से वो विकास कर सके, है ना, खेल कूद, योगा।
ये सब चीज़ें बच्चों के लिए ज़्यादा मायने रखेगा प्री प्राइमरी और प्राइमरी स्कूल्स के स्टूडेंट्स के लिए। तो यही हमारी नई शिक्षा नीति का नई शिक्षा नीति की योजना पर आधारित प्री प्राइम मिनिस्टर स्कूल योजना है ना, श्री स्कूल योजना, पीएम श्री स्कूल योजना की कुछ बातें। अभी एक और चीज़ है, last but not the least, Popular Front of India, ये एक पार्टी है, इस्लामिक पार्टी है, Popular Front of India and five other has been banned by the Indian Minister of Home Affairs for five years. जो होम अफेयर मिनिस्टर है उन्होंने पाँच साल के लिए पीएफआई को, पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया को क्या किया है, बैन कर दिया है। क्यों बैन कर दिया है? तो ये गैर कानूनी गतिविधियों में लिप्त पाई गई हैं, ठीक है। इनको किस और ये किस कानून के तहत होम अफेयर मिनिस्टर ने इसे बैन किया है? तो ये है अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट, यानी कि UAPA, unlawful activities prevention act UAPA के तहत इसे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया को और उसके साथ साथ पांच अन्य संस्थाओं को क्या कर दिया है, बैन कर दिया है। पीएफआई 2006 में हिंदुत्व ग्रुप के खिलाफ खड़ी हुई थी, ठीक है ना, स्थापित की गई थी। और यूपीए जो है ये क्या है, तो यूएपीए अनलॉफुल आपका एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट है, जो क्या है, कानूनी गतिविधियों की रोकथाम अधिनियम है, एक्ट है, जिसके तहत कोई भी संस्था पर बैन लगाया जा सकता है जो गैर कानूनी गतिविधियों में लिप्त यानी कि अगर उसमें शामिल हैं और वो पाए जाते हैं दोषी, तो उन्हें इस कानून के तहत यूएपीए के तहत बैन किया जाएगा। तो यही था आज का आपका नवंबर नवंबर का राष्ट्रीय घटनाक्रम से रिलेटेड इम्पॉर्टेंट टॉपिक। इसमें कुछ भी मैंने ऐसा एडिशन नहीं किया है जो आपके यूज़ का नहीं है, एंड प्लस कोई चीज़ मैंने छोड़ी नहीं है जो आपके यूज़ की है। तो ये था नेशनल घटनाक्रम, ठीक है ना, ये नेशनल राष्ट्रीय घटनाक्रम से था। तो राष्ट्रीय घटनाक्रम में आपका जो है ये सारे मेन मेन टॉपिक्स को मैंने पॉइंट वाइज डील कर दिया है। ओके।
तो आई होप कि आप लोगों को हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप इसे लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। तो फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, नए जोश और नए उमंग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर, जय भारत, जय भारती।